Good morning students. How are you? Welcome to all of you in my physics class. Students, हमने टू बी चैप्टर स्टार्ट किया हुआ है जिसका नेम है इलेक्ट्रिकल मेजरमेंट। ठीक है, इस चैप्टर में थ्री इंपॉर्टेंट आर्टिकल हैं, Kirchhoff law, Wheatstone bridge principle and potentiometer. हमने लास्ट लेक्चर में किरचॉफ लॉ स्टडी किया था, आज हम स्टडी करेंगे Wheatstone bridge principle and application of Wheatstone bridge principle. सबसे पहले what is Wheatstone bridge principle, ये क्या होता है? It is an instrument which is used for measuring unknown resistance. Wheatstone bridge principle unknown resistance measure करने के लिए हेल्प करता है। ठीक है, ये हमारे पास एक इलेक्ट्रिक सर्किट बना हुआ है। ठीक है, इसमें P and Q two given resistance है। ठीक है, और आर अननोन रेजिस्टेंस है, आर की वैल्यू भी गिवन है। मतलब कि इस सर्किट में फोर रेजिस्टेंस अटैच किए गए हैं, P Q R S. P Q R की वैल्यू गिवन है और एस क्या है, अननोन। सर्किट में हमने क्या किया, सेल अटैच कर दिया, के वन की को अटैच कर दिया, गैल्वेनोमीटर को अटैच कर दिया। टोटल सर्किट में I current flow हो रहा है। जब I current point A पे रीच करेगा, ये टू पार्ट्स में डिवाइड हो जाएगा, I one and I one minus I one. ठीक है, मतलब कि हमारे पास फोर आर्म है, A B, B C, A D and C D. जब I current point A पे रीच करेगा तो आर्म ए बी में I one current flow करेगा, आर्म I D में I minus I one current flow करेगा। ठीक है, जब हमारे पास जो I one current है पॉइंट बी पे रीच करेगा तो इसमें I one से आई जी करंट बी डी में फ्लो करेगा। ठीक है, I one minus I G current B C arm में फ्लो करेगा। तो पॉइंट डी तक हमारे पास टू करंट रीच कर गए, एक तो आई जी, एक आई माइनस I one. ठीक है, ये दोनों करंट डी सी आर्म में फ्लो करेंगे, I minus I one plus I G. ठीक है, हमारे पास पॉइंट सी पे कितने करंट पहुंच गए, दो, एक तो I one minus I जी, एक I minus I one plus I G. ये दोनों कंबाइन होके क्या प्रोड्यूस करेंगे, आई। ठीक है, इसलिए हम कह सकते हैं टोटल सर्किट में, मतलब कि जो हमारे पास कंप्लीट सर्किट है उसमें I current flow हो रहा है। जब हम सर्किट को स्टार्ट करेंगे, ठीक है, हमने गैल्वेनोमीटर में वो पॉइंट नोट करना है जब गैल्वेनोमीटर कोई भी अपनी डिफ्लेक्शन नहीं शो करेगा, मतलब कि गैल्वेनोमीटर में जो हमने यहाँ पे अटैच किया है उसमें कोई भी करंट फ्लो नहीं करेगा। Wheatstone bridge is said to be balance, तब हमारा जो व्हीटस्टोन है यहाँ पे हमने फोर रेजिस्टेंस अटैच किए गए हैं, किए हुए हैं, पी क्यू आर एस क्या होंगे, बैलेंस। ठीक है, बैलेंस के कंडीशन में क्या होएगा, P upon Q is equal to R upon S.
ठीक है, इस बैलेंस का क्या मतलब है, हमने यहाँ से रेजिस्टेंस को सेट करके वो पॉइंट नोट करना है जब गैल्वेनोमीटर में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं होएगी। ठीक है, तो अब हम क्या करेंगे, किरचॉफ लॉ अप्लाई करेंगे। सबसे पहले arm A B D A में हम किरचॉफ लॉ अप्लाई करेंगे। देखो इस सर्किट में क्या दिया हुआ है, जब हम यहाँ पे किरचॉफ लॉ अप्लाई करेंगे तो हम जिस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं करंट की डायरेक्शन भी सेम है, इसलिए हम I one और पी के प्रोडक्ट को क्या कंसीडर करेंगे, पॉजिटिव। क्योंकि किरचॉफ लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, अगर हम जिस डायरेक्शन में मूव कर रहे हैं करंट की डायरेक्शन सेम है तो हम प्रोडक्ट ऑफ करंट और रेजिस्टेंस को क्या कंसीडर करते हैं, positive. So I one P is equal to positive. ठीक है, नेक्स्ट बी डी आर में करंट आई जी फ्लो हो रहा है और गैल्वेनोमीटर का रेजिस्टेंस let us suppose जी है, तो हम बी टू डी मूव कर रहे हैं, करंट की डायरेक्शन भी सेम है, इसलिए हम आई जी और जी को क्या कंसीडर करेंगे, positive. Next D A arm में, ठीक है, हम डी टू ए मूव कर रहे हैं बट करंट की डायरेक्शन ए टू डी है, इसलिए हम जो इस आर्म में करंट फ्लो हो रहा है I minus I one R, इन दोनों को प्रोडक्ट को क्या कंसीडर करेंगे, नेगेटिव। ठीक है, तो किरचॉफ सेकंड लॉ के अकॉर्डिंग क्या होता है, product of current and product of resistance is equal to zero. Next by applying Kirchhoff second rule to the close circuit B C D B, ठीक है, बी सी डी बी। सबसे पहले देखो हम बी सी आर्म में मूव कर रहे हैं, करंट की डायरेक्शन भी सेम है, इसलिए I one minus I जी और मतलब कि रेजिस्टेंस के प्रोडक्ट को हम पॉजिटिव कंसीडर करेंगे। नेक्स्ट हम सी डी आर्म में मूव करेंगे, हम सी टू डी मूव कर रहे हैं बट करंट की डायरेक्शन अपोजिट है, इसलिए हम I minus I one plus I, I G into S, इन दोनों के प्रोडक्ट को नेगेटिव कंसीडर करेंगे। नेक्स्ट हम डी टू बी मूव कर रहे हैं बट करंट की डायरेक्शन अपोजिट है, इसलिए हम जो करंट और रेजिस्टेंस का प्रोडक्ट है इसको नेगेटिव कंसीडर करेंगे, इसलिए जो आई जी और जी का प्रोडक्ट होएगा उसको हम नेगेटिव कंसीडर करेंगे। According to Kirchhoff second rule this is equal to zero. फिर हमने वो पॉइंट मेजर करना है जब I G is equal to zero, मतलब कि गैल्वेनोमीटर में कोई भी करंट फ्लो नहीं हो रहा, हम फर्स्ट और सेकंड इक्वेशन में आई जी की वैल्यू जीरो पुट कर देंगे। हम आई जी की वैल्यू जीरो पुट करेंगे, हमारे पास आ जाएगा I one plus P minus I minus I one R is equal to zero. ठीक है, यहाँ पे हम आई जी की वैल्यू जीरो पुट कर देंगे क्योंकि गैल्वेनोमीटर में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं हो रही, इसका मतलब जो गैल्वेनोमीटर में करंट है I G that is equal to zero. हम आई जी को जीरो पुट कर देंगे, हमारे पास आ जाएगा I one Q minus I minus I one S is equal to zero.
ठीक है, हमारे पास टू इक्वेशन आ गई। ठीक है, third and fourth, this is equal to zero, this is equal to zero. अब हम इन दोनों को डिवाइड कर देंगे। ठीक है, सबसे पहले हम इसको राइट हैंड साइड ले जाएँगे दोनों को, I minus I one R को and I minus I one S को। ठीक है, अब हम इन दोनों को डिवाइड कर देंगे। जब हमने इस दोनों इक्वेशन को डिवाइड कर दिया, I one और I one के साथ कैंसिल हो गया, I minus I one, I minus I one के साथ कैंसिल हो गया, तो हमारे पास आ गया P upon Q is equal to R upon S. ठीक है, ये हमारे पास wheatstone bridge principle थी। ठीक है, इसकी एप्लीकेशन है स्लाइड वायर ब्रिज, मतलब कि ये प्रिंसिपल स्लाइड वायर ब्रिज में काम आती है। नेक्स्ट हम स्लाइड वायर ब्रिज और मीटर ब्रिज को डिस्कस करते हैं। ये मतलब कि आपका प्लस टू के एग्जाम में प्रैक्टिकल है, ये लैब में एक इंस्ट्रूमेंट होता है। ठीक है, हमारे पास ये एक वुडन का स्केल होता है, उसके साथ मतलब कि एक कॉपर वायर अटैच होती है। ठीक है, इस सर्किट को हमने कंप्लीट कर लिया। सर्किट के साथ हमने बैटरी को अटैच कर दिया, की को अटैच कर दिया। ठीक है, इन दो स्ट्रिप के विचकार हमने रेजिस्टेंस बॉक्स को अटैच कर दिया और यहाँ पे टू स्ट्रिप बनी हुई है, इन दोनों स्ट्रिप के बीच में हमने अननोन रेजिस्टेंस को अटैच कर दिया, क्योंकि wheatstone bridge principle का क्या पर्पज है, to determine the unknown resistance. जो मीटर ब्रिज है वो wheatstone bridge principle की एप्लीकेशन है। ठीक है, इस डी पॉइंट के साथ हमने गैल्वेनोमीटर को अटैच कर दिया। गैल्वेनोमीटर की वन साइड हमने डी पॉइंट के साथ अटैच कर दी और गैल्वेनोमीटर की दूसरी साइड हमने जॉकी के साथ अटैच कर दी। ठीक है, फिर ये एक्सपेरिमेंट करने का क्या मेथड होता है, हम जो जॉकी को मतलब कि जो वायर लगी हुई है उसके ऊपर स्लाइड करेंगे, हम वो पॉइंट नोट करेंगे जब गैल्वेनोमीटर में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं आएगी। ठीक है, जब गैल्वेनोमीटर में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं आएगी तो wheatstone bridge principle के अकॉर्डिंग क्या होता है, P upon Q is equal to R upon S. ठीक है, मान लो पॉइंट बी पे गैल्वेनोमीटर में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं है, इसलिए A B is equal to L centimetre, मतलब कि बी पॉइंट पे कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं है, ए बी को हम एल सेंटीमीटर कंसीडर कर लेंगे। ठीक है, और जो हमारे पास स्केल है यहाँ पे टोटल लेंथ हंड्रेड सेंटीमीटर है, इसको हमने एल कंसीडर कर लिया। बी सी की वैल्यू क्या आएगी, हंड्रेड माइनस एल सेंटीमीटर। ठीक है, और एल सेंटीमीटर को हमने पी कंसीडर कर लिया और हंड्रेड माइनस एल सेंटीमीटर को हमने क्यू कंसीडर कर लिया। ठीक है, फिर हम यहाँ पे वैल्यू पुट कर देंगे, P upon Q is equal to R upon S. ठीक है, पी भी रेजिस्टेंस है, क्यू रेजिस्टेंस है, आर रेजिस्टेंस है, एस रेजिस्टेंस है, एस अननोन रेजिस्टेंस है, इसकी वैल्यू हमने फाइंड करनी है। देखो पी की वैल्यू क्या आ गई, पी की वैल्यू एल आर, मतलब कि पी एक रेजिस्टेंस है, ए की वैल्यू आर थी, हमने मतलब कि पी को क्या कंसिडर कर लिया, एल आर।
आर क्या है? रेजिस्टेंस। मतलब कि आर को हम किसके साथ मल्टीप्लाई कर देंगे? एल के साथ। और जो हमारे पास क्यू था उसको हमने 100 माइनस एल आर कंसीडर कर लिया, that is equal to R upon S. हमने एस की वैल्यू फाइंड करनी है, so S is equal to 100 minus L upon L into R. देखो यहाँ पे फोर रेजिस्टेंस अटैच किए गए हैं, पी क्यू आर एस, ठीक है। हम यहाँ जो हमारे पास यहाँ पे रेजिस्टेंस बॉक्स अटैच है, ठीक है, रेजिस्टेंस बॉक्स क्या होता है, उसमें काफी सारे रेजिस्टेंस अटैच होते हैं। रेजिस्टेंस बॉक्स से हम रेजिस्टेंस को सेट करके गैल्वेनोमीटर में वो पॉइंट नोट करते हैं जब गैल्वेनोमीटर में कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं आएगी, ठीक है। तो इस आर की वैल्यू हमें कहाँ से पता चलेगी? रेजिस्टेंस बॉक्स से, ठीक है। पी की वैल्यू हमें कहाँ से पता चलेगी? ए बी से। और क्यू की वैल्यू हमें कहाँ से पता चलेगी? बी सी से। सो एस क्या, क्या आ गया हमारा? 100 minus L upon L into R. Let us suppose हम एक्सपेरिमेंट कर रहे हैं, एल की वैल्यू 20 है तो हम यहाँ पे एल की वैल्यू 20 पुट कर देंगे। 100 माइनस 20 क्या आ गया अपना? 80, eighty point twenty into R. R की वैल्यू हम कहाँ से नोट करेंगे? रेजिस्टेंस बॉक्स से। ओके स्टूडेंट्स, आज सबसे पहले हमने wheatstone bridge principle को डिस्कस किया, ठीक है। wheatstone bridge principle क्या होता है, मेन पॉइंट क्या है wheatstone bridge principle का, इसमें फोर रेजिस्टेंस अटैच होते हैं, ठीक है। थ्री रेजिस्टेंस की वैल्यू गिवन होती है और फोर्थ रेजिस्टेंस की वैल्यू हम जब मतलब कि ये सिस्टम पूरा इक्विलिब्रियम में आ जाता है, जब सर्किट पूरा इक्विलिब्रियम में आ जाता है, जब गैल्वेनोमीटर कोई भी डिफ्लेक्शन नहीं देता, तो इसका फॉर्मूला है P upon Q is equal to R upon S. S की वैल्यू हम यहाँ से फाइंड कर सकते हैं। मतलब कि wheatstone bridge principle हमें क्या बताता है, जब मतलब कि फोर रेजिस्टेंस इक्विलिब्रियम में होएँगे तो हम अननोन रेजिस्टेंस को फाइंड करने के लिए ये फॉर्मूला अप्लाई कर सकते हैं। Next slide wire bridge meter bridge, ये हमारा एक इंस्ट्रूमेंट है, ये लैब में अवेलेबल होता है, ठीक है। ये कैसा इंस्ट्रूमेंट होता है, यहाँ पे मतलब कि एक वुडन का स्केल होता है, स्केल के साथ एक वायर होती है, ठीक है। स्केल को एक वुड के बोर्ड पे फिट किया होता है, ठीक है। यहाँ पे स्ट्रिप बनी होती है, ठीक है। इसको आप अच्छे से रीड करना, कोई भी प्रॉब्लम हो तो मेरे साथ शेयर करना। Okay, thank you, have a nice day.